बोलते हैं ना, हाथ की पाँचों उंगलियाँ बराबर नहीं होती, उसी तरह से हर इंसान की सोच एक जैसी नहीं होती। क्यों मैं ऐसी बातें कर रही हूँ, आगे मैं आपको बताती हूँ। बने रहिए मेरे साथ। और यहाँ पर मैंने ब्लॉग का एंड किया था तो सोचा यहीं से शुरुआत करती हूँ। बच्चे पी रहे थे नारियल पानी, इनसे ख़त्म नहीं हो रहा था। <laughs> अच्छा इसके बाद हम लोग निकल गए थे गाड़ियाँ देखने। यहाँ पे हमीरपुर में गाड़ियों के शोरूम है और रास्ते में ये चीज़ें पड़ने वाली थी तो हमने सोचा देख ही लेते हैं। तो पतिदेव की इच्छा हो रही थी थार देखने की तो यहाँ पर हम पहुँचे महिंद्रा के शोरूम में और जो गाड़ी हमने बुक की है वो अभी आएगी। मतलब बुकिंग स्लॉट्स इतने ज़्यादा हो रखे हैं ना कि जो गाड़ी आज बुक कर रहे हो वो काफ़ी दिन के बाद आपके पास मिल रही है। और मंडी का जो शोरूम है ना मतलब नेर चौक में है तो वो हमें और भी ज़्यादा दूर पड़ता है। और यहाँ पे आज हम आई थी तो चलो चेक वेक कर लेते हैं, लेकिन हमारी किस्मत में नहीं था, यहाँ पे थी ही नहीं थार गाड़ी। तो नहीं देख पाए। और बाकी साथ में ही था ये रेड टेप का शोरूम तो यहाँ पर हम लोग, मैं चाह रही थी कि कुछ लेते हैं, लेकिन मुझे कुछ खास पसंद आया नहीं तो हम आ गए और लेट हो रहे थे इसलिए जल्दी से फिर निकल गए यहाँ से। यहाँ पे गाड़ी में बस हम बातचीत कर रहे थे आपस में और साथ में म्यूज़िक चला रहता है ना, ये बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो बच्चे भी शोर शोर कर रहे होते हैं, अभी तो बच्चे शांत हैं, सोए हुए हैं पीछे। और हम फिर देखिए पहुँचने ही वाले हैं सरका घाट, ये कॉलेज के पास का एरिया है। तो ऐसा ऐसा मतलब आज का दिन रहा, काफ़ी थक गए थे आज। तो जल्दी जल्दी चाह रहे थे कि घर पहुँचते और थोड़ी सी देर एटलीस्ट रेस्ट कर लेते। तो यहाँ पर हम पहुँच गए घर, बच्चे लग गए अपने कपड़े वपड़े चेंज करने और मैं मैं क्या पहले बाहर डाले हुए थे कपड़े सुबह, बच्चों की वर्दियाँ वगैरह जो कुछ भी था। तो मैं क्या इसको उठा लेती हूँ। और एक चीज़ मैं भूल रही हूँ, हैप्पी गणतंत्र दिवस, बहुत बहुत बधाई हो, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत। और यहाँ पर फिर मैं बच्चों के ये कपड़े उठा रही थी, बच्चों को दो दिन की छुट्टियाँ हैं। और 25 जनवरी को हिमाचल को भी पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था, तो उस चीज़ की भी बहुत बहुत बधाइयाँ। और ब्लॉग मैंने डाला था, लेकिन वो ना कुर्ती हॉल थे, तो फिर शायद मैं ही फॉरगेट कर गई थी चीज़ें, लेकिन हाँ ट्वेंटी सिक्स जनवरी तो आज ही है, तो बहुत बहुत बधाइयाँ। और मैंने सारे कपड़े उठा लिए। इसके बाद फिर हम लोग थक गए थे, बस छोटा मोटा लाइटली खाना खाया और सो गए थे। सुबह मॉर्निंग का ये रूटीन है। यहाँ पर मैं बना रही हूँ खाना, मतलब बच्चों को स्कूल जाना है तो उनका लंच बॉक्स भी प्लस हमारे लिए भी हो जाता है लंच प्लस ब्रेकफास्ट ही। तो सब्जी में बन रही है, मिक्स वेज है, गोभी थी, शिमला मिर्च थी, मटर वगैरह सब कुछ था, तो सारा ही मिक्स करके यहाँ पे डाल दिया। तो साइड में ये लो फ्लेम पे रखा हुआ है। और इधर फिर मेरी रोटियाँ बन रही थी फटाफट से, दूध डाला था अभी बॉईल के लिए, मतलब वो हो गया तो वो साइड कर दिया था मैंने। एक्चुअली सुबह का टाइम होता ही ऐसा है, मतलब एकदम भागम भाग वाला। पहले किचन में, फिर बच्चों के साथ किच किच। एक तो ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है ना, बारिश हो रही है लगातार, उस वजह से ठंड भी ज़्यादा है, तो बच्चों का भी मन नहीं करता रजाइयों से उठने का।
तो फिर उनको उठाना, फिर तैयार करना, <laughs> बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो सुबह के टाइम पे मतलब अच्छे से ब्लॉगिंग कर पाना थोड़ा सा मुश्किल काम होता है। लगता तो है ना कि ब्लॉगर्स की लाइफ बहुत ही इजी होती होगी, बस कैमरा लिया, शूट किया और एडिट किया और हो गया ब्लॉग तैयार। जी नहीं, बहुत सारी स्ट्रगल्स होते हैं इसके पीछे भी। और मतलब देखिए, जो आपकी जॉब है ना, उसमें आपको पता होता है कि अच्छा सुबह उठो, रेडी हो, अब बाकी फुल डे आप अपनी जॉब पे हो। लेकिन यहाँ पे घर का संभालना, वो चीज़ें वो अलग से हैं और बीच में ऐसे ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट हो जाते हैं <laughs> जिससे कि माइंड मतलब इतना ज़्यादा खज्जल हो जाता है ना, जिसका कोई हिसाब नहीं होता। चलिए छोड़िए, अभी ये बच्चों को भेज दिया स्कूल और उसके बाद फिर ये मैंने दूसरे चैनल के लिए रेमेडी तैयार की। मतलब जब भी मैं ट्रैवल करके आती हूँ ना और बहुत सारी डस्ट, धूल मिट्टी, हर चीज़ फेस पे जब घुसती है तो <laughs> मैं अच्छे से फेशियल क्लीनअप ज़रूर करती हूँ घर पे आके। तो ये मैंने शेयर भी किया था वंदना भारद्वाज चैनल पे और बहुत ही सिंपल सी चीज़ें जैसा आपने देख ही लिया।
बन रहे हैं राजमा चावल, छुट्टी का दिन है तो राजमा चावल खा करके पतिदेव आज पूरा दिन सोना चाहते हैं।
सोना नहीं चाहता हूँ मैं।
हम्म।
एक्चुअली मैंने आज लकड़ी काटनी है और उनको पेड़ना है ताकि जलाने के लिए ताकि थोड़ी सेहत
अरे वाह वाह। बनी रहे।
बनी रहे।
और तो ये राजमा बॉईल कर दिए हैं, रात को भीगने के लिए डाले हुए थे। और यहाँ पर तड़का बन रहा है। तो तड़का आज ना टमाटर प्याज का साथ में इन्होंने कर दिया।
पर मैं ग्राइंड करेंगे।
अब ये बाद में इसको इस तरह से ग्राइंडर की हेल्प से ग्राइंड करेंगे। फिर एक स्मूथ जैसे एक दिन हमने पनीर बनाया था ना चूल्हे पे तो इनको बड़ा टेस्टी लगा था।
बड़ा टेस्टी था।
और वो पता है किसने बनाया था? किसने बनाया था बोलो?
बनना ने
हाँ जी तो फिर आज ये वही पैटर्न फॉलो कर रहे हैं। मतलब मैं जीती।
अरे भाई मैं पहले भी ऐसे ही करता था पर ये है थोड़ा सा
थोड़ा सा मसाले का ध्यान रखना पड़ता है।
हाँ।
अच्छा और यहाँ पे देखिए मिट्ठू ने कितनी सारी कॉफ़ी के पैकेट।
चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस
हिंदी में प्रैक्टिस कर रहा है ये, फिर मेरे से पूछता है बार बार शानू और मिट्ठू पूछते हैं, इकतीस को क्या बोलते हैं?
पच्चीस छब्बीस
क्या बोलते हैं?
छब्बीस। मुझे क्या होता?
थर्टी वन। करो प्रैक्टिस करो, गिनो इनको।
यहाँ पर तड़का हो गया है रेडी और बस इसमें डाल देंगे फिर राजमा। छुट्टी के दिन ना राजमा चावल खाने का अपना ही मज़ा है, मतलब खाओ पियो और फिर मौज करो। मौज कहाँ करनी, छुट्टी के दिन तो और भी ज़्यादा बर्डन होता है, बच्चों को पढ़ाओ, ये करो, पूरा दिन भर उनका शोर शराबा, ऐसे ऐसे स्कूल चले जाते हैं ना तो एटलीस्ट कुछ घंटे तो फ्री होते हैं जब आप फटाफट से काम कर लेते हैं।
और जितनी गलती होगी उतने डंडे पड़ेंगे आज।
तो
मेरी मेरी को एक ही गलती नहीं
चल देखते हैं।
अच्छे से बैठ के लिखो शानवी।
ढंग से भाई शानवी शानवी। ढंग से करो बेटे।
जल्दी करो शानवी, उठो, हिलो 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 हिलो। जल्दी से बैठो ढंग से।
आज इनकी पढ़ाई हो रही है डंडे के साथ।
राइटिंग का नहीं पूछूँगा मैं। तो ज़्यादा बोलता ज़्यादा मत बोला कर जितना तुझे काम बताया गया उतना कर सिर्फ़। हाँ लिख रहा जल्दी कर।
मेरे को तो बहुत
पूरा दिन कुरकुरे बाहर जाना कुछ बोल लो तो वो नहीं। आज देखना जब
तो ये तो इसके बाद जाएँगे फिर लेना।
बेटे जब तक मैंने बोला सिक्स सिक्स से लेकर फिफ्टीन तक पूरे टेबल मुझे फिंगर फिंगर्स पे याद होने चाहिए और उसके बाद तुम करो कुछ भी।
उसके बाद Baby.
जो मर्ज़ी करो। बात है मास्टर जी। आज तो फिर स्वेटर सूटर तो बड़ी बड़ी है भाई तेरी यार ये तो जच रहे तुसे।
अच्छा।
ये तो स्वेटर बड़ी बड़ी है ये। वो, वो तेरा ड्रेस वो।
ये है जी महँगी है महँगी है महँगी।
नहीं नहीं स्वेटर तो बढ़िया बना रही है यार
पाँच हज़ार की स्वेटर है।
नहीं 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 स्वेटर तो बढ़िया है ये।
हाँ।
मैंने बना रखी है स्वेटर।
हाँ।
ओ मुये क्या हाल है तेरे? ठीक ही।
हाल ठीक है ठीक ही ठीक ही भाई।
सोल सूल तो बढ़िया बाहर है।
बता मेरे को।
है? वो पी ले वो भाई फ़िल्टर वाला पानी है। तो कुरकुरे मत दो कुरकुरे भाइयों।
वेरी गुड सानू तो बहुत तेज हो गई था। है दो दो बार किताबां पढ़ ली थी बहुत तेज है फिर तो भाई।
पी ले पी ले अच्छे इतने दिन होता कुछ भी। दो तीन तीन बार पढ़ लिए इन्होंने।
हैं? वेरी गुड ट्रिपल रिवीजन हो गया फिर तो।
ट्रिपल ट्रिपल।
हमारे घर में मेहमान आए नहीं ना कि हम सारे कामकाज छोड़ के बैठ जाते हैं उनके साथ गपशप करने। यहाँ पर मैं दीदी को अपना सूट दिखा रही थी कि भी ऐसे ऐसा नया वाला इन्होंने वीडियो देखा था ना। फिर मैंने दिखाया इनको, इन्होंने बोला काफ़ी अच्छा है, गर्म भी है, मेरे लिए भी एक लेना। तो मैं इनको बोल रही हूँ क्या यही रख लो आप, एक ही बार तो अभी मैंने पहना है। तो बस ऐसी गपशप आपस में हो रही थी। और इसके बाद फिर आजकल ना ये जो सुई धागा वाले चले हुए हैं ना इयरिंग मेरे पास हैं तो दीदी बोल रही कि भाई मैंने भी लेने हैं ऐसे तो ज़रा देख, दे दे ज़रा भाई कैसे लगेंगे पहनने के बाद। तो मैंने ना ये चेन जो थोड़ा लंबी लेके रखी हुई है और यही चीज़ मतलब ये बोल रहे तो एक्चुअली मेरा फेस थोड़ा मोटू सा है ना तो थोड़ा लंबी जैसी अच्छी लगती है। फिर इनके मैं इयरिंग दिखा रही है आपको कि इनकी इयरिंग में ना तीन लड़ियाँ हैं। जैसे मेरे में एक है ना, मैंने थोड़ी सी लंबी जैसी चेन रखवाई है और वैसे होती सुई धागा में इतनी लंबी है, अगर शॉर्ट कराना चाहें तो करा भी सकते हैं। तो फिर वैसा हम आपस में ऐसे ही बोले कि कैसे जच रही है, लेने चाहिए, ना लेने चाहिए। <laughs> फिर दीदी बोली, भाई खोल दे तू, <laughs> मेरे ही अच्छे हैं ज़्यादा। तो ऐसी लेडीज़ में ये सब बातें कॉमन सी बातें होती है अच्छा कि ये कैसा है, तूने नया लिया तो वो सारी चीज़ें होती हैं। इसके बाद ये लोग चले गए और फिर मेरा ये पेंडिंग था वीडियो, ये शूट किया। उसके बाद फिर तनिषा हमारे ही यहाँ पे रह गई थी। हम लोगों ने खाया पिया, इसकी पसंद से यार सारा कुछ बना था तो खाया पिया और उसके बाद यहाँ पर इसको बड़ा मज़ा आता है जब भी हमारे इधर आती है ना, क्योंकि ये स्पीकर वगैरह लगाते हैं, हम इंजॉय करते हैं मतलब चलो ठीक है यार कभी कभी लाइफ में इंजॉय भी करना चाहिए। तो फिर बोला कि मामू मैं ये लगाने, लगा रही हूँ तो ये लोग मतलब पहले ही हम लोग खाना वाना बना रहे थे, तब तक ये मस्ती कर रहे थे अपनी, फिर पतिदेव आ गए, ये भी मगन हो गए। अभी ये है नेक्स्ट डे तो हम लोग जा रहे हैं एक्चुअली छुट्टी वाला दिन है, तनिषा की परेड थी, वो तो सुबह सुबह ही निकल ली थी। और हम लोग एक्चुअली मेरी सिस्टर आई हुई थी परे मेरे मायके, उसी दिन फ़ंक्शन वाले दिन मतलब शाम के टाइम पे हमारे यहाँ रिवाज है ना मतलब एक बार चक्कर काट के जाते हैं। तो हमने सोचा कि आज छुट्टी वाला दिन है तो उसके साथ मिल के आते हैं, फिर हमें भी टाइम नहीं लगेगा, बच्चों के एग्ज़ाम लग जाएँगे। तो फिर हम लोग निकले वहाँ के लिए। लेकिन हमें क्या पता था कि रास्ता आगे ऐसे ख़राब होने वाला है। ऐसे तो हम दूसरे ही रूट से जा रहे थे पहले से ही, लेकिन यहाँ पे फिर इतना ज़्यादा ख़राब हो रखा था ना, रोड का काम चला हुआ है उस वजह से। पहले तो मैं इनको बोली, मैं क्या यहीं से वापस हो जाते हैं, हमें नहीं जाना आगे। लेकिन फिर सामने से गाड़ियाँ भी आ रही थी ना, उनसे पूछा कि कहाँ तक रोड ख़राब है तो उन्होंने बताया कि बहुत ज़्यादा नहीं है, बस थोड़ा सा ही है। तो फिर पतिदेव ने बोला कि तुम लोग उतर जाओ, तुम्हारा भी वज़न है, <laughs> इसलिए फिर हम लोग उतर उतर गए यहाँ पे और ये चले गए गाड़ी लेकर के। हम मतलब तब तक आ जाने थे। अब इतने इन्होंने बोला कि इतने आ ही गए हैं, थोड़ा सा और सही, और फिर शाम तक तो वैसे भी रास्ता सूख ही जाना, अच्छी वाली धूप लगी हुई थी।
चलो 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 चलो। कोई नहीं दौड़ सकता। और हाँ सांस फूल गई भाई मेरी तो ना। चल के। जल्दी चलो, इससे पहले पीछे से कोई और गाड़ी आ जाए। ओ, मेरे पैर भी गंदे हो गए।
मेरे भी हो गए।
अच्छा।
पैर नहीं थे चप्पल भी।
चप्पल चप्पल हुई है ना?
तो इस तरफ़ आ
हाँ।
इतना गंदा रोड, इतना कीचड़ कीचड़ है, मैंने इनको पीछे उतार दिया था और मैं गाड़ी लेके बहुत मुश्किल से मैंने ड्राइव करके आगे ले गया मैं। बहुत बुरी हालत है यार रोड की, ये देखो इनको पीछे उतार दिया था मैंने।
और एक ही गाड़ी लेंगे ताकि हम पैदल चल सकें।
ये देखो बहुत, अरे यार जैसे इतने ही जैसे निकाल रहे हो ना, स्कीटिंग इतनी इधर को जा रही है, बड़ा ये देखो बहुत ज़्यादा कीचड़ है रोड की, तो बुरी हालत है।
पीछे गाड़ियाँ आ रही है बस करो अब। अगली बार नहीं आएँगे बिल्कुल भी हम लोग।
बारिश में तो वैसे भी कहीं भी जाना ही नहीं चाहिए क्योंकि गाड़ी की बात है। वो देखो मैंने गाड़ी आगे खड़ी की हुई है, आगे जाके इतनी दूर वहाँ से पैदल आ रहे हैं। पहुँच गए हम, बड़ा खराब रोड है। और भाई बेबी क्या हाल है तेरे? बाणी क्या हाल है?
नमस्ते।
नमस्ते नमस्ते। मैंने कहा यार देखो मेरा कैमरा तो भाई ओपन रहता है हर जगह ही, जहाँ दिल करता है वहाँ कोई टेंशन नहीं है। और बेबी क्या हाल है?
बढ़िया तू सुनाओ।
ठीक है, खाना खुना खा लिया? और चीकू
चीकू सोई रहा।
ठीक है ना? हाँ कोई चक्कर नहीं, मस्त रहना चाहिए।
बढ़िया मस्त।
वहाँ पर पहुँचे तो हमें पता चला कि ये लोग तो जा रहे हैं। आज ना इसका बेटा एक मंथ का हो गया और फिर ये लोग जा रहे थे, पैकिंग शैकिंग पूरी कंप्लीट ही थी। और वीडियो की बात बताऊँ, हम लोग इसलिए नहीं लेते क्योंकि इनकी फैमिली को वीडियो वगैरह ये सब चीज़ें पसंद नहीं है। तो ये लोग चले गए और फिर हमने भी वाणी से गप्पे शप्पे की थोड़ी देर।
जगह है।
चलो घूमे घूमे।
बच्चा कहाँ है? यहाँ है? नहीं है।
बच्चे तो गया कब का?
बच्चा तो घर गया।
बच्चा घर गया घर गया घर गया।
अच्छा चलो जल्दी करो, पापा कहाँ गए?
अब बता दी गाड़ी मोड़ने चले गए।
चलो बोले, चलो चलो, जल्दी चलो। चलो तो चलो तुम। थोड़ी सी देर हमने भी गपशप की और फिर मौसम हो रहा था ख़राब। मैं क्या दोबारा से कहीं उसी कीचड़ में अटक ना जाएँ, इसलिए जल्दी से हम भी निकल लेते हैं बारिश पड़ने से पहले पहले। और अभी तक तो सारा मतलब सूख भी गया होना था, ठीक हो गया होना था रोड। तो फिर हम लोग निकल लिए फटाफट से। और बाकी मौसम ये देखिए काफ़ी बादल जैसे आए हुए हैं। घर आकर के चेंज वेंज किया और यहाँ पे पतिदेव खराटे लेकर के सो रहे थे और मैं <laughs> यहाँ हीटर के सामने बैठी हुई थी, एडिटिंग कर रही थी। कपड़े वपड़े थे बाहर सूखने के लिए, वो उठाए मैंने और अभी के लिए यहीं पे चेयर पे ही रख दिए थे। मैं क्या पहले अपना ये काम कर लेती हूँ, फिर आराम से बाकी कल की तैयारी करूँगी, स्कूल जो जाना है बच्चों को। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार।